दोस्तों शाउमी का MI8SE इंडिया में लॉंच होने वाला है और इसका जो प्रूफ है वो खुछ शाउमी के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट मस्टर मनु कुमार जन ने दिया है क्योंकि जब रैट्मी वाइट टू लॉंच हुआ था और जब उनसे पूछा कि MI8 कब आएगा तो उनका कहना था कि MI8 और MI8SE और जो Mi Band 3 है ये तीनों ही जुलाइ के महीने में ही लॉंच होने वाले हैं और एक और बात बता हूँ आपको जो MI8SE होगा वो इंडिया के अंदर MI8i बनके लॉंच होगा अब आई इसलिए शायद वो इंडिया के लिए ही होगा और MI8i क्यों क्य है www.mi.com.mi8i तो आपको MI8SE का ही ऑफिशल पेज खोलेगा तो ये बहुत ही जादा चांसे है कि जो MI8SE है वो इंडिया के अंदर MI8i बनके आ जाए क्योंकि इसकी जो स्पेसिफिकेशन है वो इंडिया के साथ परफेक्ट है और जो प्राइस प्राउंट पर आएगा तो हो स प्राइस रेंज के अंदर किसी दूसरे फोन के अंदर भी नहीं मिलती तो अगर MI8i अगर इंडिया में आता है तो काफी क्लार फोन होगा अगर MI8i के डिस्प्ले के वर में बात करें तो इसके अंदर आपको 5.88 इंच का MOLED दिस्प्ले देखने को मिलेगा फुल HD प्लस रि देखने को मिलेगा और नॉच देखने को मिलेगा ये Android 8.0 Oreo के पर चलेगा और MI810 के साथ ही आएगा अगर कैमरा की बात करें तो इसके अंदर आपको 12 Megapixel का F1.9 के अपरचर का कैमरा मिलेगा और एक secondary camera होगा 5 Megapixel का यानि कि 5 Megapixel का depth sensor होगा और selfie के लिए 20 Megapixel का camera होगा और RAM और storage की बात करें तो 4GB RAM 64GB storage और 6GB RAM 64GB storage और इसकी जो price होगी वो चाइना के साब से तो 1,799 युआने लगभाग 19,000 रुपए है इंडिया के साब से 4GB RAM 64GB वाले model की और 2000 युआने 6GB RAM 64GB वाले model की जानि की लगभा 21,000 रुपए लेकिन इंडिया में हो सकता ही कि थोड़ा सा अवाइलेबल नहीं और यह one of the best value for money smartphone होगा यानि कि अगर 25,000 तक भी किसी को अगर phone का खरीदना है तो आज की डेट में phones अच्छे अवाइलेबल है नहीं और लोगों को recommend किया जाता है कि वो अपना budget कम करके Redmi Note 5 Pro ले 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 लेकिन यह phone अगर आ जाता है तो यह पहला phone होग नेक्स महीन है तो शायद आपको यह phone काफी अच्छा लगेगा और वहीं मैं बात करूँ दूसरे phone के जो MI8 है तो वो भी काफी popular phone है और जो MI8 है वे अच्छली direct compete करेगा इंडिया में जो OnePlus 6 launch हुआ है क्योंकि जो pricing जो है MI8 की वो चाइना में थोड़ी सी कम रखी गई है जो कि इसके अंदर भी आपको 6.21 इंच का display देखने को मिलता है full HD plus AMOLED screen snapdragon 845 है और इसके अंदर आपको dedicated face unlock के लिए sensor सिखने को मिलते है जैसे कि आपको iPhone 10 में देखने को मिलेते तो इसका जो face unlock होगा वो कहा जारे है ज्यादा सिख्या होगा पर कितना होगा इसके आने के बाद लेकिन अभी इसके बारे में कुछ कहानी जा सकता है कि जब ये phone launch हो जाएगा तब देखना है कि ये OnePlus 6 के सामने कैसा टिकता है अगर ये OnePlus 6 को अगर हरा देता है हर मामले में और उससे कम price में आता है न तो इस सच में एक killer phone होगा और अगर आप expect कर रहे है ते 25-30,000 रुपे अगर इसकी कीमत हो जाए MI8 की तो ऐसा होना बहुत ही जादा मुश्किल है क्योंकि Xiaomi के जो premium flagship phone होते है थोड़े से भेंगी साइट पर आते हैं और इनका सिर्फ एक ही model launch होता है तो हो सकता है कि जो MI8 जो next month आने वाला है उसकी कीमत लगबग 30-35,000 ही हो और उसका सिर्फ एक ह मॉडल है 6GB, 64GB वाला तो यह काफी इंटरस्टिंग चीज़ होगी तो दोस्तों आप बताओ नीचे कमेंट में कि आप वेट करोगे और लोगे MI8i को यहां फिर सीधे लोगे flagship phone MI8 को यहां फिर आप और ज्यादा वेट करोगे और MI8 को खरीदोगे जो कि 15-20,000 की रेज में लॉच्च हो सकता है तो दोस्तों इस सारी बात है मुझे नीचे कमेंट में बताओ मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में गुडबाई